Hey beautiful peoples, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लेके आई हूँ Flipkart Amazon after washing sari review. जितने भी आज मैं आपको साड़ी दिखाऊंगी सबके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और जितने भी आपको साड़ी देखने को मिलेगा, मिनिमम आप लोगों ने वो साड़ी देखा हुआ है, बट मैंने उसे वॉश नहीं किया हुआ था। अब मैं जितने भी साड़ी सबको वॉश करके रख दी थी, तो मैं सोची क्यों ना इस पे ऊपर प्रॉपर वीडियो बनाया जाए कि वॉश करने के बाद ये अच्छा है कि नहीं, आपको परचेस करना चाहिए या नहीं। तो फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरा जो भी नया अपडेट वीडियो है आप तक सबसे पहले पहुंचे। फ्रेंड्स, अब ज्यादा बातें ना करते वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं साड़ी कौन कौन से है मेरे पास। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ ये वाली साड़ी जो पिंक एंड येलो कलर में है, और ये वाली जो साड़ी इसके बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। ये वाली साड़ी अभी फिलहाल मेरी दीदी के लिए है, क्योंकि उनको मैं ये साड़ी को तो मैंने अपने लिए मंगवाया हुआ था, बट उनको बहुत ज्यादा पसंद है, बहुत ज्यादा। तो वो बोली कि नहीं ये साड़ी तो मुझे ही चाहिए, तो मैं उनको दे दी थी। तो ये उनके उनका है ये साड़ी अभी फिलहाल के लिए। तो मैं इसका बस रिव्यू दे रही हूँ आपको, आ, मतलब वॉश करने के बाद कैसा है। तो ये वाला जो साड़ी है उन्होंने करवा चौथ पे डाला हुआ था। अगर उनका पिक्चर मिला ना तो मैं डाल दूंगी पक्का। वैसे मैं जब इनका इसका रिव्यू की थी इस साड़ी का, तो वैसे मैं ट्राई ऑन के लिए कुछ पिक्चर क्लिक की थी, अगर वो भी मिला तो मैं आपको डाल दूंगी ताकि आपको पता चले कि ये पहनने के बाद कैसा लगता है। उनका भी मैं डाल दूंगी अगर मेरे पास उनका फोटो होगा तो। तो ये वाला जो साड़ी है उन्होंने करवा चौथ पे पहना हुआ था, बहुत ज्यादा अमेजिंग लग रहा था, बहुत ज्यादा। फ्रेंड्स, अगर आपके घर में छोटा मोटा फंक्शन हो रहा है, हल्दी हो रहा है, कोई भी सेरेमनी हो रहा है, तो आप इस साड़ी को बाय कर सकते हो। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं आपको ज्यादा ओपन करके नहीं दिखाऊंगी क्योंकि इसको ऑलरेडी मेरे चैनल पर वीडियो अपलोडेड है। अगर आपको देखना है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। तो ये वाला जो साड़ी देख रहे हैं गाइस, आपको सब सेम ही लग रहा होगा क्योंकि ये दो बार वॉश हो चुका है और ना ही हम इसके ड्राई क्लीन के लिए दिए थे ना कुछ भी नहीं, हमने घर पे ही वॉश किया हुआ है। तो यहाँ पर दीदी और मैंने यहाँ पर टैसल लगाए हुए हैं इसके आंचल में कुछ इस तरह से। अगर आपको टैसल बनाना नहीं आता तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं जरूर आपको टैसल लगाना बताऊंगी कि बहुत अमेजिंग तरीके से, बहुत इजी तरीके से टैसल बन जाता है। आपको मार्केट जाने का जरूरत नहीं है। मैं आपको घर पे ही बताऊंगी कि आप घर पे ही आपके जो भी प्रोडक्ट है या फिर आपके जो भी घर पे जो थ्रेड होता है आप उससे कैसे टैसल बना सकते हो, मैं आपको जरूर बताऊंगी। प्लीज कमेंट में एक बार जरूर बताइएगा कि आपको टैसल बनाना टैसल बनाना सीखना है या नहीं। तो ये है साड़ी और इसका कलर कुछ भी नहीं गया, जैसे का तैसा ही है अभी तक से। तो कुछ इस तरह से है। तो मैं आपको इसका ब्लाउज दिखाती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा क्योंकि मैं बहुत ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आने वाली हूँ आप सभी के लिए। तो कुछ इस तरह से है इसका ब्लाउज।
पिंक कलर में ही है और इसका स्लीव्स कुछ इस तरह से है। बहुत ज्यादा कपड़ा था, कहीं से भी छोटा नहीं लगा कपड़ा। और और इसका जो रेट है ना ये पंद्रह सौ के आसपास ही था। तो ये हमारा फर्स्ट साड़ी जो बहुत ज्यादा अमेजिंग है। वॉशिंग वॉश हो चुका है दो बार, लेकिन बहुत ज्यादा सुंदर है। तो ये था हमारा फर्स्ट साड़ी। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना सेकंड साड़ी। ये वाली साड़ी है। मैं आपको एक चीज बता दूं, मैं हर किसी का ब्लाउज लेके नहीं बैठी हूँ, सॉरी मैं भूल गई, पता नहीं क्या हो गया था। बट इन सभी का फ्रेंड्स, इन सभी का जो वीडियो है ऑलरेडी अब मेरे चैनल पर अपलोड है, इसलिए मैं सारे के ब्लाउज फिर से वैसे दिखाना नहीं चाहती थी और ना ही मैं आपका टाइम वेस्ट करना चाहती थी। मैं नहीं चाहती कि मेरा कोई भी वीडियो स्किप कर करके देखे, इसलिए मैं वीडियो लेंथी नहीं करना चाहती। तो मैं आपको दिखाती हूँ अपना सेकंड साड़ी। ये है मेरा सेकंड साड़ी। इसका ब्लाउज मैं लेके नहीं बैठी हूँ, लेकिन इसका जो वीडियो है मेरे चैनल पर दो दो बार मैंने इस साड़ी के ऊपर वीडियो बनाया, क्योंकि बहुत रिक्वेस्ट आ रहा था कि फिर से आप दिखाओ, फिर से आप दिखाओ। तो मैं दूसरे बार फिर से मैं अच्छे से इसका ब्लाउज के साथ ट्राई ऑन करके मैं इसका वीडियो बनाई थी। तो ये साड़ी जो है ना मुझे उस समय उस टाइम पे चौदह सौ के आसपास मुझे मिला था, बट ये आपको ग्यारह बारह या फिर एक हजार के अंदर आपको मिल जाएगा। ये वन थाउजेंड के अंदर आपको मिल जाएगा। ये बहुत ज्यादा ही प्रिटी साड़ी है। इसको पहनने के बाद आपको हर कोई पूछेगा कि ये साड़ी आपने कहाँ से बाय किया है, हर कोई। Please trust me, trust me guys, आप अगर इस साड़ी को वेयर करते हैं तो आपसे कोई ना कोई पूछेगा ही कि ये साड़ी आपने कहाँ से बाय की, क्योंकि मेरे साथ ऐसे ही होता है, चाहे मेरे व्हाट्सएप पे, चाहे कहीं भी कोई भी मिल जाते हैं, मतलब पहने हुए, मैं कहीं जब इसको पहन कर सब मुझे पूछते हैं कि आपको आप इसे कहाँ से <coughs> सॉरी आप इसे कहाँ से बाय किए हो। तो ये बहुत प्रीटी कलर है, पर्पल एंड बेबी पिंक में ये कॉम्बिनेशन है, बहुत ज्यादा सुंदर रॉयल लुक देता है इसको पहनने के बाद, रिच लुक देता है इसको पहनने के बाद। आप इसको पहनते हो और आप थोड़ा सा साउथ इंडियन टाइप थोड़ा सा इसको लुक देने की कोशिश करते हो, ज्वेलरी डालिए साउथ इंडियन जैसे, तो इतना अमेजिंग लुक आता है, इतना प्रीटी लुक आता है ना, मैं बता नहीं सकती। इस साड़ी का खास बात यही है क्योंकि ये one of the best sari लगता है ये मुझे, तो ये मेरा फेवरेट में से एक साड़ी है, तो बहुत ज्यादा प्रीटी। इसका ब्लाउज मैं आपको नहीं दिखा सकती, बट इस साड़ी का लिंक मैं आपको डाल दूंगी जिसमें मैंने इसका प्रॉपर रिव्यू किया हुआ है। तो ये है मेरा सेकंड साड़ी जो बहुत ज्यादा अमेजिंग है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना भूल गई कि ये वाला जो साड़ी है ना, इसको मैं कम से कम दो बार वॉश कर चुकी हूँ, दो से तीन बार ये वॉश हो चुका है, लेकिन जैसा का तैसा ही है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। ये देखिए, आप देख सकते हैं जैसे का तैसा ही है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, तो कुछ इस तरह से है, जैसे का तैसा ही है और कुछ भी इसमें प्रॉब्लम नहीं, कहीं से भी धागा नहीं, कहीं से भी कुछ भी नहीं।
ये भी सिल्क है। मैं आपको जितने भी आज साड़ी दिखाऊंगी सब सिल्क ही है। तो फ्रेंड्स आप ये मत सोचिएगा कि मैं आपको ऑनेस्ट रिव्यू नहीं दे रही हूँ, लेकिन मैं आपको ऑनेस्ट रिव्यू दे रही हूँ। ये सब वॉश करने के बाद ही मैं आपको दिखा रही हूँ। ये कम से कम एक से दो बार ही वॉश हुआ है। आ, अगर कोई एक एक ही बार वॉश हुआ है तो मैं आपको एक बार ही बताऊंगी, मैं दो बार बिल्कुल भी नहीं बताऊंगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ मेरा थर्ड साड़ी। तो ये है मेरा थर्ड साड़ी। I hope आप इसको नहीं देखे हैं। तो ये है ब्लू एंड पिंक कलर में। I hope pink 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 जा रहा है। तो ये है ब्लू एंड पिंक कलर में, इसका पिक्चर मैं डाल दूंगी। तो ये कुछ इस तरह से है और इसका इमेज आपको नहीं मिलेगा क्योंकि इसको मैंने अभी तक नहीं पहना हुआ है। तो ये कुछ इस तरह से है, बट मैं इसको वॉश करके रख दी थी क्योंकि मैं सोची कि क्यों ना आपको दिखाई देती हूँ, तो वॉश कर देती हूँ। तो इसको मैंने कल वॉश किया हुआ था और इसका ब्लाउज स्टिचिंग नहीं हुआ है और मैं इसका ब्लाउज स्टिच नहीं करना चाहती क्योंकि और भी ब्लाउजेस हैं जो पिंक कलर में ही है और सेम ही है, तो मैं सोच रही हूँ क्यों ना उसके साथ पहनूं। तो ये कुछ इस तरह से है पिंक कलर में, सॉरी ब्लू कलर में, और ये वॉश हो चुका है। आपको देख के लग ही रहा होगा कि ये वॉश हो चुका है, कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि वॉश नहीं। तो ये सिर्फ एक ही बार वॉश हुआ है और मैं सोच रही हूँ कि इसके साथ कुछ और ब्लाउज मिक्स एंड मैच किया जाए क्योंकि सब पिंक पिंक हो जा रहा है। तो मैं सोच रही हूँ कि कुछ और, अगर मैं कुछ और ट्राई करूंगी तो आपको जरूर दिखाऊंगी क्योंकि मैं आप सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूल सकती क्योंकि आप मेरे फैमिली हो। तो ये है मेरा थर्ड साड़ी। इसको मैंने सिर्फ एक ही बार वॉश किया, वो भी कल। और ये आ, मैं अभी इसको नहीं पहनी हूँ, मैं जब पहनूंगी तो इसका भी आ, आएगा रिव्यू। रिव्यू नहीं, मैं इसके साथ मेकअप लुक जरूर करूंगी आ, कुछ नए ब्लाउज के साथ। तो ये है मेरा थर्ड साड़ी। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना फोर्थ साड़ी। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना फोर्थ साड़ी जो कुछ इस तरह से है, ग्रे कलर में। ओ my God, इसके बारे में जितना कहूँ कम है। ये वाला साड़ी जब पहनोगे ना तो ऑलरेडी पिक्चर इतना क्यूट आता है ना, इतना क्यूट आता है कि आप अपना ही पिक्चर देखते ही रहोगे, इतना क्यूट आता है इस, इसका पिक्चर। तो कुछ इस तरह से इसका बॉर्डर बहुत ब्यूटीफुल है। इस मेन रीजन क्या था, इसका बॉर्डर और आंचल को देख के मुझे परचेस कर, मतलब मैं परचेस कर ली थी। आ, मतलब इसका आंचल और इसका जो बॉर्डर है इतना ज्यादा अट्रैक्टिव है, इतना ज्यादा अट्रैक्टिव है कि आप मतलब आपको लगेगा कि अब बाय कर लेना चाहिए क्योंकि इतना ज्यादा सुंदर लगता है इसका आंचल है। आ, मैं इसका पिक्चर साइड में आपको लगा दूंगी, दोनों साइड लगा दूंगी, आपको इतना अमेजिंग लगेगा ना देख के। आ, मतलब आई सूदिंग वाला ये पिक्चर है गाइस। पता नहीं आ, मुझे ऐसा लगता है कि ये वाला जो साड़ी है ना जस्ट ट्रिपल नाइन का माइंड ब्लोइंग। और अगर आपको इस साड़ी को परचेस करना है, ऑफर रहेगा तभी आप बाय कीजिएगा, अदरवाइज आप बाय मत कीजिएगा क्योंकि ये वाला जो साड़ी है सोलह सत्रह सौ के ऊपर जाता है। जब मैंने इसको देखा हुआ था तब ये सोलह सौ पचास का था, तब मैं इसको परचेस नहीं की थी क्योंकि मुझे उतना नहीं लग रहा था कि ये सोलह सौ पचास के लायक हो सकता है। एक साल से कम से कम एक साल से ये मेरे विश लिस्ट में था। तो मैं जब दिवाली ऑफर चल रहा था तब मैं इसको जाके चेक की थी तो जस्ट ट्रिपल नाइन हुआ था। तो मैं बिना सोचे समझे, बिना मेरे हस्बैंड को बताए मैंने इसे बाय कर लिया हुआ था। तो ये है ये साड़ी, तो उनको भी बहुत ज्यादा पसंद आया था। जब ये पार्सल जब रिसीव हुआ तो उनको बहुत ज्यादा पसंद आया था। और उससे कहीं ज्यादा जब मैं इसको पहनी दिवाली के दिन तो इतना ज्यादा अमेजिंग लगा, इतना ज्यादा अमेजिंग लगा कि सब बोलने लगे कि वाह बहुत ज्यादा सुंदर है। तो ये है मेरा फोर्थ साड़ी। बस मैंने इसे एक ही बार वॉश किया हुआ है। अगर मैं दो बार वॉश की हूँ तो भी मैं आपको बताऊंगी दो बार वॉश की हूँ। अगर मैं आप एक ही बार वॉश की हूँ तो भी मैं आपको बताऊंगी। अगर मैं वॉश नहीं की हूँ तो भी मैं आपको बताऊंगी कि मैं वॉश नहीं की हूँ, क्योंकि आ, आपको मुझ पे ट्रस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं जो भी बोल रही हूँ मैं ऑनेस्ट ही बोल रही हूँ, मैं कोई यहाँ पर आपको उलझाने के बारे में नहीं बता रही हूँ। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना फिफ्थ साड़ी। तो ये वाला जो साड़ी है ना गाइस, इसको मैंने अभी दो बार वॉश किया हुआ है। और ये वाला जो साड़ी है ये कुछ लाइट पिंक कलर में है और इसमें कुछ फ्लावर बने हुए हैं कुछ इस तरह से। इसका पिक्चर मैं साइड में लगा दूंगी। अफोर्डेबल रेंज का है ये साड़ी, ये तीन सौ के लगभग का है। तीन सौ में इतना प्रीटी और इतना सुंदर साड़ी आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये वाला जो साड़ी है ये Amazon का है, ये वाला जो साड़ी है ये फ्लिपकार्ट का है। और आपको मैं जो ब्लू कलर दिखाई थी वो ऑफलाइन का है। और मैं आपको दिखाई थी पर्पल वाला जो साड़ी था, पर्पल और बेबी पिंक वाला, वो फ्लिपकार्ट का है। और मैं आपको दिखाई थी येलो कलर का, वो Amazon का है। तो आपको मैं बताना भूल गई थी। तो ये वाला जो साड़ी है ये Amazon से है और ये आपको मात्र तीन सौ के लगभग मिलेगा। और इतना प्रीटी लगता है ना, आपको पहनना आना चाहिए, बस आपको मिक्स एंड मैच करना आना चाहिए। इसमें जो ब्लाउज है एकदम सिंपल है। इसमें एक ब्लाउज है, इसका ब्लाउज पता नहीं मैंने कहाँ रखा हुआ है, बट ये कुछ इस तरह से है इसका ब्लाउज, ये जो बॉर्डर है कुछ इस तरह से था। तो मैं इसके साथ अपना जो लहंगा का मेरा जो ब्लाउज था गोल्डन कलर का, उसके साथ मैंने इसे मिक्स एंड मैच करके मैं पहनी थी। इतना ब्यूटीफुल, इतना सुंदर और आई सूदिंग वाला लुक आ रहा था ना, इतना प्रीटी, बहुत ज्यादा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे प्रेजेंट कर रहे हो, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स इसको मैंने सिर्फ एक ही बार वॉश किया है और एक बार या दो बार ऐसे याद तो नहीं आ रहा है, बट ये वॉश हुआ है क्योंकि मैं इसको बाहर ही गई थी पहन के, तो उतना याद नहीं है, बट ये एक से दो बार वॉश हुआ है। अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना सिक्स साड़ी जो कुछ इस तरह से है, इस कलर पे है और आपको बीच बीच में कुछ फ्लावर जैसे मिल जाएंगे कुछ इस तरह से। तो कुछ इस तरह से है ये वाला जो साड़ी है और इसको मैंने वॉश नहीं किया है। इसका दिखाने का रीजन मैं आपको दिखाती हूँ, इसका बॉर्डर, ओ my God, इसका बॉर्डर। अगर आप इस बॉर्डर के साथ मिक्स एंड मैच करते हो, कुछ ब्लाउज पहन लेते हो। मैंने इस साड़ी के साथ गोल्डन कलर का ब्लाउज पहना था, सेम जो मेरे लहंगा का था, इतना अट्रैक्टिव लुक आ रहा था और बहुत ज्यादा सुंदर लग रहा था। अगर उसका पिक्चर में तो मैं डाल दूंगी। और इसमें आपको टैसल भी मिल जाएगा और ये आपको सिर्फ साढ़े तीन सौ के लगभग मिलेगा। I think ये मुझे अच्छे से नहीं मालूम, लेकिन ये तीन साढ़े तीन सौ के लगभग मिलेगा। और इस इतना प्रिटी है ना गाइज ये, इसका आंचल देखिए। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप प्रेजेंट कैसे करते हो, आपको एक बार कोई ना कोई तो जरूर पूछेंगे कि आपने कहाँ से बाय किया। भाई बाय करने से पहले अपने ऊपर तो भी देखो कि आपको कैसे मिक्स एंड मैच करना है। तो ये है हमारा साड़ी। हालांकि ये साड़ी तीन सौ का है, लेकिन आप अगर इसको अच्छे से पहनते हो, कुछ ज्वेलरी वगैरह कुछ मिक्स एंड मैच करते हो तो ये एक हजार का साड़ी लगने वाला है। तो कुछ इस तरह से है ये वाला साड़ी जो तीन साढ़े तीन सौ के अंदर आपको मिल जाएगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ, इसको मैंने परचेस किया है अमेज़न से। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये वाला साड़ी, बहुत ज्यादा प्रिटी है गाइस, और इसको मैंने परचेस किया है फ्लिपकार्ट से। इसको मैंने परचेस किया था फ्लिपकार्ट से। इसको मैंने दिसंबर, जो पिछले साल वाला जो दिसंबर था उसमें मैंने इसे परचेस किया था और अभी भी रेट वैसा का वैसा ही है। तो ये आफ्टर वॉशिंग इसको मैंने बहुत ज्यादा पहना और इसको मैंने कम से कम तीन से चार बार वॉश किया है। इतना ज्यादा मैंने इसे वॉश किया क्योंकि मैं ये येलो कलर में है और क्योंकि जब साड़ी पहनते हैं तो नीचे तक आ, मतलब रहता है, नीचे तक रहता है, तो कहीं भी हम जाते हैं तो ये घूमते रहता है नीचे, अपना भी चलते रहता है साथ साथ में। तो इसका जो इसमें जो फॉल लगा है ना वो गंदा ही हो जा रहा था, गंदा ही हो जा रहा था। तो मैं इसको जितने बार भी पहनी हूँ ना आ, मैं इसको वॉश ही कर ली हूँ, तो ये गंदा ही हो जाता है इसका जो फॉल है, इसलिए मैं इसको तीन से चार बार इसको वॉश कर चुकी हूँ। तो सबसे पहले फर्स्ट टाइम मैंने इसे पहना था महाशिवरात्रि के दिन, सेकंड मैंने इसे पहना था रक्षाबंधन के दिन, थर्ड मैंने पहना था, जितने बार मैं पहनी हूँ इसे उतने बार मैं वॉश की हूँ। थर्ड मैंने इसे पहना था, कुछ मेरा मेकअप लुक था उस दिन। फोर्थ बार मैंने इसे पहना था, किसी के घर पूजा हो रहा था उस दिन। पांचवें बार मैंने इसे पहना था, हल्दी था, आ, शायद मेरे भाई की शादी का हल्दी था तब। तो पांच बार मैं इसे पहनी थी और ये उतने बार ये धुला हुआ है, मुझे अच्छे से मालूम है क्योंकि ये येलो कलर है ना, बहुत ज्यादा प्रिटी लगता है पहनने के बाद। ये ना येलो, पीच, पिंक, ये सब बहुत ज्यादा अमेजिंग कलर है और मेरे लिए सबसे ज्यादा अमेजिंग कलर, क्योंकि ये सब क्योंकि ये सब जितने भी कलर है ना ये मेरे स्किन टोन के हिसाब से बहुत ज्यादा उभर के आता है। मेरा जो स्किन टोन है उभर के आता है। इस, ये सब जो कलर है ना इसको पहनने के बाद ना मेरा जो स्किन टोन है वो उभर जाता है, थोड़ा सा और लाइट हो जाता है और सुंदर सा लगता है। तो मुझे ना ये येलो, पिंक और पीच ये सब बहुत ज्यादा पसंद है। तो ये था मेरा शायद सेवन साड़ी हो गया, मुझे याद नहीं है। तो ये वाला जो साड़ी है ना चार साढ़े चार सौ के लगभग था। तो ये इसका जो प्राइस है ना शायद ये अभी भी वैसा ही, क्योंकि इसका डिमांड है अभी भी। मेरे पास कई फोन आते हैं कि ये वाला साड़ी आप कहाँ से परचेज किए, इसका लिंक दे दो या फिर आप मंगवा दो।
ऐसे है। तो मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ कि मैं आपको ऐसे ही बोल दे रही हूँ, लेकिन हाँ मुझे पूछते हैं कि कहाँ से बाय किया था आपने, इसका लिंक दे दो या फिर आप बता दो या फिर आप मंगवा दो। ऐसे कई बार हुआ है। मैंने सेम साड़ी तीन ऑर्डर किए थे। मैं आपको स्क्रीनशॉट लगा दूंगी अगर आपको ट्रस्ट नहीं है तो। मैं आपको इसको इसको ना मैं तीन बाय की थी, एक येलो, एक दो दो रेड टाइप का कुछ कलर था, याद नहीं, मैं स्क्रीनशॉट डाल दूंगी, मुझे अच्छे से पता है। मैं तीन बाय की थी। अभी भी मतलब मतलब है कि आप मंगवा दो ये वाला साड़ी, उनको येलो ही चाहिए क्योंकि इसका जो ब्लाउज है बहुत ज्यादा प्रीटी है, बहुत ज्यादा। तो ये था मेरा साड़ी और ये सब वॉश करने के बाद जैसा का तैसा ही है, किसी में भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, चाहे वो पंद्रह सौ वाला हो, चाहे वो एक हजार वाला हो, चाहे वो ये तीन सौ वाला हो, साढ़े तीन सौ वाला हो या फिर ये साढ़े चार सौ वाला हो, कोई भी साड़ी में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था। या किसी का कलर निकल गया या फिर किसी का टैसर निकल गया या फिर किसी का कुछ भी प्रॉब्लम हो गया या फिर किसी का बॉर्डर निकल गया, कुछ भी प्रॉब्लम, कुछ भी दिक्कत नहीं लगा। फ्रेंड्स I hope आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। अब मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, धन्यवाद।